हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप? आप सभी का आपके अपने YouTube channel more creative पर स्वागत है। आइए जाने मध्यप्रदेश प्राथमिक शिक्षक वर्ग तीन भर्ती के लिए 6 जनवरी 2020 से ऑनलाइन आवेदन शुरू होंगे। तो जानते हैं वर्ग तीन वाले अभ्यर्थी, चाहे वो महिला अभ्यर्थी हों या फिर पुरुष अभ्यर्थी हों, उनके लिए खुशी की बात है, खुशखबरी है। जान लेते हैं, बड़ी खबर है। 2020 लगते ही यह खबर आई है कि 6 जनवरी 2020 से वर्ग तीन की भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन शुरू हो जाएंगे। तो चलिए देख लेते हैं पूरी जानकारी विस्तार से। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करिएगा और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। मध्यप्रदेश प्राथमिक शिक्षक वर्ग तीन भर्ती के लिए खुशखबरी है। प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड मध्यप्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020 के संबंध में सूचना है। प्रोफेशनल एग्जामिनेशन बोर्ड द्वारा मध्यप्रदेश शासन स्कूल शिक्षा विभाग के अंतर्गत प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020 का आयोजन शीघ्र ही किया जा रहा है। उक्त परीक्षा हेतु ऑनलाइन आवेदन पत्र www.pb.mponline.government.in के माध्यम से दिनांक छः एक दो हज़ार बीस से बीस एक दो हज़ार बीस तक आमंत्रित किए जाएंगे। ऑनलाइन आवेदन पत्रों में संशोधन दिनांक 25 जनवरी 2020 तक किया जा सकता है। ध्यान रखिएगा, खुशी की बात है, 6 जनवरी 2020 से आप लोगों के ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे और संशोधन की जो तारीख है वह 25 जनवरी 2020 है, अर्थात 26 जनवरी के पहले ही ऑनलाइन आवेदन में संशोधन किया जा सकता है। प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा में अर्हतावारी अंक प्राप्त करने मात्र से किसी पद विशेष पर भर्ती का दावा नहीं किया जा सकता। यहाँ पर ध्यान देने योग्य बात है, यदि आप परीक्षा में शामिल होते हैं और आपके जो अंक आएंगे उसके अनुसार आप दावा नहीं कर सकते कि आपकी ज्वाइनिंग होगी या नहीं, क्योंकि प्राथमिक शिक्षक के पद पर नियुक्ति की कई पात्रता की शर्तों में से यह परीक्षा सिर्फ एक शर्त की पूर्ति करेगा। परीक्षा के संबंध में अन्य विस्तृत जानकारी एवं परीक्षा तिथि हेतु नियम पुस्तिका दिनांक 6 जनवरी 2020 को बोर्ड की वेबसाइट www.pb.mp.government.in पर अपलोड किए जाएंगे। 6 जनवरी को ही सारी जानकारी आपको पीबी की वेबसाइट www.pb.mp.government.in पर आ जाएगी। उसमें आप पात्रता की शर्तें, नियम, रिक्तियां, सारी जानकारी आप पढ़ लें और उसी दिन से आपके ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। यह खबर News . com पर आई है, लेकिन इसमें एक बड़ी खबर निकल के ये आ रही है कि ज़्यादातर अभ्यर्थी बाहरी राज्यों के हो गए, इसलिए उन्होंने यह कहा है कि शिक्षक भर्ती वर्ग तीन की तैयारी करने वाले इस मैसेज को अच्छी तरह से पढ़ लें। आप सभी के पास चार पाँच दिन का समय है। रूल बुक आने में सभी लोग मिलकर ट्विटर कर मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री, शिक्षा मंत्री एवं सामान्य प्रशासन मंत्री के साथ साथ विपक्ष एवं सत्ता पक्ष की सभी प्रमुख नेताओं को टेक करके केवल एक ही मांग रखें कि मध्य प्रदेश प्राथमिक शिक्षक की भर्ती में केवल मध्य प्रदेश के मूल निवासी को ही फॉर्म भरने का मौका दिया जाए, क्योंकि प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में देने का प्रावधान है। इसके साथ ही बिहार, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड जैसे राज्यों में बाहर के अभ्यर्थियों को फॉर्म भरने का अवसर नहीं दिया गया है। इसलिए मध्य प्रदेश के बेरोजगार युवाओं के हितों को ध्यान में रखकर मध्य प्रदेश शिक्षक भर्ती वर्ग तीन में केवल मध्य प्रदेश के मूल निवासियों को ही आवेदन करने का प्रावधान करें। बाहरी राज्यों से सभी की लिस्ट प्रभावित होती है। चार पाँच दिन का समय निकालकर केवल आपको ट्विटर पर सभी के लिए जोड़कर अपनी बात रखनी है। बाहरी राज्य ओपन भर्ती में आते, लेकिन इस बात का ध्यान रखें कि मध्य प्रदेश के ओबीसी, एससी, एसटी सभी को ओपन भर्ती में जितना फायदा मिलता है उतना ही उनकी लिस्ट कम हो जाती है। बिल्कुल सही बात है। कि आप सभी से अपील करता हूं कि आप अपने ट्विटर अकाउंट पे या सोशल मीडिया फेसबुक पे जो भी आपके पास सोशल मीडिया के अकाउंट हैं, सोशल मीडिया का माध्यम है, उससे ज़रूर प्रशासन को, मंत्रालय को तथा विपक्ष के नेताओं को टैग करें और प्रार्थना करें कि बाहरी राज्यों के युवाओं को प्रदेश की वर्ग तीन भर्ती में शामिल ना करें। तो इस प्रकार से जानकारी थी। आप इस प्रकार की जानकारी वेबसाइट पर भी देख सकते हैं। वेबसाइट है H T T P dot double slash more creative dot C F. वहाँ पे आपको किसान कृषि से लेकर के लेटेस्ट न्यूज़ तथा जॉब से संबंधित जानकारी मिल जाएगी। तो इस प्रकार से अपडेट था। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करिएगा। इसी प्रकार की जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें तथा नेक्स्ट वीडियो के लिए बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि अगला वीडियो आपको शीघ्रता से मिले। मिलते हैं सर अगले इसी प्रकार आपके काम की खबर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।